विद्यार्थियों, हम अपने पाठ तीन, किरमिच की गेंद की आगे की कहानी पढ़ेंगे। हमने पहले पढ़ा कि जो दिनेश है, वो जब लेटा हुआ था तो उसको अचानक से एक आवाज़ सुनाई दी और उसने जाकर देखा तो उसे एक चमचमाती हुई एक उसे गेंद मिली, किरमिच की गेंद मिली। तो बाद में उसने सोचा कि सबसे पूछना ही बेहतर है कि सबसे पूछ लूँ ये गेंद किसकी है। तो आगे की कहानी पढ़ते हैं। तभी अनिल बोला, गेंद तो मेरी खो गई है, कब खोई थी तेरी गेंद? यही कोई चार महीने पहले। तो वह गेंद तेरी नहीं है, दिनेश ने कहा। फिर वह मेरी होगी, सुधीर ने तुरंत अपना अधिकार जताते हुए कहा। वह कैसे? दिनेश ने पूछा। तू मुझे गेंद दिखा दे, मैं अपनी निशानी बता दूँगा। वह, यह कैसे हो सकता है? दिनेश बोला। गेंद देखकर निशानी बताना कौन सा कठिन है, बिना देखे बता तब जानू। तो ये सभी दोस्तों में बहस चल रही है कि एक बोल रहा है मेरी गेंद है, एक बोल रहा है मेरी गेंद है। तो तभी ऊपर से दीपक उतर आया। दीपक अपना मतलब सिद्ध करने तथा अवसर पड़ने पर सभी को मित्र बना लेने में चतुर था। गेंद की बात सुनकर दीपक बोला, गेंद मेरी है। कैसे तेरी है? सभी ने एक साथ पूछा। कल ही तो तू कह रहा था कि इस बार तेरे पापा तुझे ला, गेंद लाने के लिए पैसे नहीं दे रहे हैं। मेरी गेंद तो पाँच महीने पहले खोई थी, दीपक ने कहा। जब बड़े भैया की शादी हुई थी ना, तभी सुनील ने मेरी गेंद छत पर नीचे फेंक दी थी। दिनेश अच्छी तरह जानता था कि यह गेंद दीपक की नहीं है। दीपक की गेंद पाँच महीने पहले खोई थी और यह कभी हो ही नहीं सकता कि गेंद पाँच महीने पड़ी रहे और उस पर मिट्टी का एक भी दाग न लगे। दीपक ने कहा, मैं कुछ नहीं जानता, गेंद मेरी है, वह मेरी है और सिर्फ़ मेरी है। तो सारे दोस्तों में बहस चल रही है अभी। अरे जा जा, बड़ा आया गेंद वाला, क्या सबूत है कि यह यही गेंद नीचे फेंकी थी? अनिल ने पूछा। दीपक ने कहा हाँ सबूत है, मुझे गेंद दिखा दो, मैं फ़ौरन बता दूँगा। दिनेश ने देखा कि झगड़ा बढ़ रहा है। गेंद हथियाने के लिए दीपक, सुधीर और सुनील का सहारा ले रहा है। वह जानता था कि यदि गेंद दीपक के पास चली गई तो ये तीनों मिलकर खेलेंगे। अच्छा, मैं गेंद ला रहा हूँ, परंतु जब तक पक्का सबूत न मिलेगा मैं किसी को दूँगा नहीं, दिनेश ने कहा। ठीक है।
गेंद आ गई। दीपक उसे देखते ही बोला, यह मेरी है, यही है मेरी गेंद। यह लाल रंग का निशान मेरी ही गेंद पर था। वह सभी गेंदों पर ऐसे ही निशान होते हैं। अनिल ने दिनेश के साथ, अनीस, अनिल ने दिनेश का साथ देते हुए कहा। दीपक ने फिर ज़ोर लगाया, मैं अपने पापा से कहलवा सकता हूँ कि गेंद मेरी है। अरे जा, ऐसे में मैं अपने बड़े भाई से भी कहलवा सकता हूँ कि गे, कि गेंद दिनेश की है, अनिल ने कहा। कुछ भी हो, गेंद मेरी है, दीपक ने उसे धरती पर मारते हुए कहा। धरती पर ठप्पा मारते हुए मेरी गेंद में से एक ही आवाज़ आती थी, ऐसी ही आवाज़ आती थी। तो सारे दोस्त कुछ ना कुछ बहाना बनाकर जो गेंद है उस पर अपना अधिकार जमाना चाहते हैं। मेरे साथ बाजार चल, दुकानों पर जितनी गेंद है सभी के टप्पे की आवाज़ ऐसी ही होगी, अनिल ने फिर उसकी बात काट दी। अच्छी बात है, तो मैं इसे सड़क पर फेंक दूँगा, देखूँ कैसे कोई खेलेगा। दीपक ने जैसे ही गेंद को सड़क पर फेंकने के लिए हाथ उठाया कि अनिल और दिनेश ने उसे पकड़ लिया और दीपक ने रुआंसे होते हुए अपना अंतिम हथियार आजमाया। रुआंसे मतलब जैसे रोने जैसा चेहरा कर देना। बोला, या तो गेंद मुझे दे दो, नहीं तो मैं इसे पैसे, इसके पैसे सुनील से लूँगा। अब तो सुनील, दीपक और सुधीर का गुट मजबूत होने लगा। तीनों का ही कहना था कि गेंद दीपक की है और उसे ही मिलनी चाहिए। दिनेश तब तक चुप था। वास्तव में दिनेश का मन उस समय सबके साथ मिलकर खेलने खेलने को कर रहा था। बोला, अब चुप भी रहो, झगड़ा बाद में कर लेंगे, अपने अपने बल्ले ले आओ, पहले खेल लें। ठीक है। पाँच मिनट के भीतर ही खेल पर आरंभ हो गया। दिनेश बल्लेबाजी कर रहा था। अभी दो चार बार ही खेला था कि वह चमकदार गेंद, नई गेंद एकदम जोर से उछली और दरवाज़ा पार कर सड़क पर जाते हुए एक स्कूटर में बनी हुई बनी सामान रखने की जालीदार टोकरी में जा गिरी। बड़ी मुश्किल से तो बॉल मिली थी, उससे खेलने लगे थे, लेकिन फिर क्या हुआ, बस जैसे ही थोड़ा सा गेम खेला और फिर क्या हो गई, वो स्कूटर की जो आगे का जिसमें सामान रखते हैं वहाँ पे जा गिरी। स्कूटर वाले को शायद पता भी न चला, तेज़ी से चलते हुए स्कूटर के पास गेंद भी चली गई। स्कूटर तो चलता हुआ स्कूटर था, उसके साथ गेंद भी चली गई। बच्चे पहले तो चिल्लाते हुए स्कूटर के पीछे भागे, परंतु जल्दी ही सब रुक गए। वे समझ गए कि स्कूटर के पीछे भागना बेकार है।
एक पल के लिए सभी ने एक दूसरे की ओर देखा और फिर सभी ठहाका मारकर हंस पड़े। मतलब बहुत ज़ोर ज़ोर से, जैसे मूर्ख नहीं बनते, ऐसे बनने वाली बात हो गई कि पहले तो कहाँ उस गेंद, पहले तो वो मिली, फिर उसके लिए उन्होंने झगड़ा किया, झगड़ा करे थे, बोला था मेरा है, बड़ी मुश्किल से फिर उन्होंने खेला उस गेम, खेलने लगे तो तब तक वो स्कूटर में ही चली गई। ठीक है, तो ये बहुत मज़ेदार कहानी है, आप इसे पढ़िए।